हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा Surat, जो कि एक यहाँ पे Guided Missile Destroyer है, इसके बारे में, और Udaygiri के बारे में जो कि एक Stealth Frigate है, इसके बारे में। अभी देखिए दोस्तों, आपको बता दूं कि ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं और इसके साथ साथ आज की वीडियो में हम लोग Project 17A के बारे में डिस्कस करेंगे कि आखिर वो इससे कैसे रिलेटेड है या फिर उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। देखिए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी हमारे डिफेंस के लिए। मैं बता दूं कि ये दोनों ही आप कह सकते हैं, चाहे ये डिस्ट्रॉयर क्यों ना हो और ये जो frigate है यही क्यों ना हो, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मैं बता दूं कि इस पूरी वीडियो में आप लोगों को काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, जिससे कि आपके एग्जामिनेशन में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। और अगर दोस्तों आप लोगों को कहीं पर कोई भी डाउट होता है तो उसका आप कह सकते हैं जो डाउट है वो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सभी डाउट्स को क्लियर कर सकूं। चलिए अब शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि Unacademy पे एयर टू आई है जागृति अवस्थी जी की, और इन्होंने भी अपनी प्रिपरेशन Unacademy के साथ करी थी। साथ ही दोस्तों, अगर आप लोग दो या फिर उससे ज़्यादा साल का कोई भी Subscription लेते हैं तो आप लोग को मिलता है CSE Assure, जिसका मतलब ये हो गया कि Unacademy आपके साथ रहेगा जब तक कि आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता तब तक। साथ ही दोस्तों, ये जो आप कह सकते हैं ऑफर है, इन्हें अवेल करने के लिए आप लोग जो हमारा कोड है STUDY IAS उसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए तो आप लोग के लिए एक डाउट सॉल्विंग सेशन हैं जिसकी मदद से आप लोग अगर कोई भी कन्फ्यूजन वगैरह है तो ये सब आप दूर कर सकते हैं। और दोस्तों 0% की भी EMI आप लोग के लिए अवेलेबल है। Unacademy Ultra Combat है जहाँ पे 56 क्वेश्चन रहेंगे, 60 मिनट्स का टाइम रहेगा दोस्तों आपके पास। 22 मई को ये देखने को मिलेगा सुबह 11 बजे। यहाँ पे भी आप Enrol कर सकते हैं। Enrol करते वक्त हमारा जो कोड है STUDY IAS उसे आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अभी रिसेंटली क्या हुआ है, जो हमारे Rajnath Singh जी हैं, ओके, इंडिया के Defence Minister साहब, उन्होंने यहाँ पे लॉन्च करा है frigate INS Udaygiri और Indian Navy destroyer जो वॉरशिप है INS Surat को 17th May 2022 को Mumbai के अंदर। ओके, अभी ये मई लिखा है, पहले बता देता हूँ आपको, 17th May 2022 को आप कह सकते हैं ये लॉन्च करे गए हैं। देखिए दोस्तों, बताऊं आपको सबसे पहले कि दोनों ही जो शिप हैं इन्हें लॉन्च करा गया है अंडर द programme, और वो है दोस्तों आपका सेवेंटी Project 15B के अंदर आपका जो INS Surat है, जो कि फोर्थ और लास्ट Stealth Destroyer है, जो कमीशन हुआ है अंडर Project 15B programme के अंदर। और वहीं अगर हम बात करें INS Udaygiri के बारे में तो इसे कमीशन करा गया है अंडर Project 17A के बारे में। ओके, ये एक frigate programme है, इसके तहत आपका जो Udaygiri है INS, इसे कमीशन करवाया गया है और INS Surat को Project 15B के द्वारा करवाया गया है कमीशन। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों जिसने इसे डेवलप करा है, डिज़ाइन करा है? तो देखिए DND जो है, डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिज़ाइन ने दोनों ही वॉरशिप को डिज़ाइन करा है। और देखिए दोस्तों, अगर हम लोग बिल्ड की बात करें तो जो आपका मझगांव डॉक शिप बिल्डर लिमिटेड है Mumbai के अंदर, MDL, इसने इसे यहाँ पे बिल्ड करा है।
अगर बात करें हम लोग Project 15B के बारे में, तो ये एक प्रोग्राम है हमारी इंडियन गवर्नमेंट का, जिसके अंदर हम लोग नेक्स्ट जनरेशन के stealth guided missile missile destroyer बनाते हैं हमारे indian navy के लिए। और ये सब दोस्तों जो आपका एम डी एल है मुंबई में, वहाँ बनाए जाते हैं। 2021 में दोस्तों जो पहली शिप थी इस प्रोजेक्ट की, वो कमीशन करी गई थी। अभी आपको बताऊं अगर हम लोग INS Surat के बारे में क्या क्या जानते हैं, तो बताया जैसे कि जो ये फोर्थ है और लास्ट शिप है अंडर Project 15B। और जो शिप है दोस्तों इसका नाम दिया गया है जो सूरत का कमर्शियल कैपिटल है सूरत, उसी के नाम पे बेसिकली। ब्लॉक इंस्ट्रक्शन आप कह सकते हैं कंस्ट्रक्शन मेथडोलॉजी के तहत इसे बनाया गया है, बिल्ड करा गया है। और इसके कंस्ट्रक्शन के अंदर दोस्तों इन्वॉल्व है काफ़ी सारे हॉल अलग अलग ज्योग्राफिकल लोकेशंस पे। ओके, और इन सभी के आप कह सकते हैं जो जगह अलग अलग जगहों से आया है उन सभी को ज्वाइन करा है एट एम डी एल। जो शिप है दोस्तों उसका नाम सूरत रखा गया क्योंकि जो ऑनर है सूरत सिटी का, उसको आप कह सकते हैं सूरत सिटी के ऑनर के तहत पे आपको बता दूं इसका नाम रखा गया है। काफ़ी पहले से आपको बता दूं कि जो सूरत है वो शिप बिल्डिंग में या फिर मेरीटाइम हिस्ट्री जो है सूरत की काफ़ी ज़्यादा रही है। जो वेसल है दोस्तों उसे सूरत के अंदर ही बिल्ड करा गया है अपने सिक्सटीन्थ और एटीन सेंचुरी जो फेमस आप कह सकते हैं लॉन्गेविटी उसके तहत ही। अगर हम लोग बात करें Project 17A के बारे में, तो इसके अंदर आप कह सकते हैं जितनी शिप वगैरह कमीशन होती हैं वो एक इम्प्रूवमेंट रहता है ओवर पी सेवनटीन फ्रिगेट्स के तहत। ओके, इसके अंदर दोस्तों काफ़ी सारे एडवांस वेपन्स होते हैं, इंप्रूव्ड स्टील्थ फीचर होते हैं इसके अंदर, एडवांस प्लेटफॉर्म रहते हैं, मैनेजमेंट सिस्टम हो गया है और एक इंप्रूव्ड सेंसर भी इसके अंदर लगे रहते हैं। मतलब कि जो यहाँ पे फ्राइगेट्स आप कह सकते हैं बनाए जाते हैं आप पी सेवनटीन के अंदर बनाए जो गए थे उनको ही एडवांस में उनके अंदर मतलब और एक्स्ट्रा फीचर्स और सारी ऐसी फंक्शनैलिटी को इंक्लूड करके लॉन्च करा जाता है, कमीशन करा जाता है। इस प्रोग्राम के अंदर दोस्तों सात शिप को कंस्ट्रक्ट करा गया था और मैं बता दूं कि जिनमें से चार जो हैं वो कंस्ट्रक्ट हुई थी एम डी एल में और तीन जो हैं दोस्तों वो आपकी हुई थी Garden Reach Ship Builder and Engineers Limited के द्वारा। 2019 और 2020 में दोस्तों जो पहले दो शिप हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर उन्हें लॉन्च करा गया था और रिस्पेक्टिवली आप कह सकते हैं बनाई गई थी एम डी एल और जी आर सी ई के द्वारा। अगर हम बात करें वहीं INS Udaygiri के बारे में कि हम क्या जानते हैं इसके बारे में, तो बता दूं कि जो शिप है दोस्तों इसका नाम दिया गया है आफ्टर माउंटेन रेंज जो है और जो लोकेटेड है आपके कह सकते हैं आंध्र प्रदेश स्टेट में। और जो शिप है दोस्तों ये एक री इनकारनेशन रहा है डीकमीशनड Udaygiri का, जो कि आपको बता दूं कि एक Leander class A S W frigate रहा था। और आपको बता दूं काफ़ी सारे ऑपरेशंस में भी इसने पार्टिसिपेट करा था, जैसे कि आप कह सकते हैं 18th फरवरी 1976 से लेकर ट्वेंटी फोर्थ अगस्त ट्वेंटी सेवन जीरो सेवन तक आप कह सकते हैं इसने पार्टिसिपेट करा था काफ़ी सारे अलग अलग ऑपरेशंस में। ओके दोस्तों, तो आई होप कि अब आपको जो चीज़ें हैं वो समझ में आ गई होंगी कि आखिर ये प्रोजेक्ट वगैरह क्या हैं और इससे रिलेटेड जितनी बातें हैं वो सब आपको पता लग गई होंगी। आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं और भी ऐसी वीडियोस के लिए, तब तक के लिए have a nice day and take care.